गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी के सभी? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। तो यार LIC ADO का जैसे कि मैंने आपको बताया था 21 जनवरी को नोटिफिकेशन आएगा, तो नोटिफिकेशन आ चुका है सभी जोन्स के लिए। एक्सपेक्टेड जो अपने 9000 प्लस वैकेंसीज थी वही आई है। डब्ल्यू का भी नोटिफिकेशन कुछ दिनों पहले आ गया था और वैकेंसीज कमी थी यार, 300 समथिंग वैकेंसीज। तो बच्चों के सवाल है कि सर दोनों फॉर्म भरें, एक ही फॉर्म भरें, कोई भी ना भरें। तो तीनों पॉसिबल एस्पेक्ट्स के बारे में अपने बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि <clears throat> W और ADO में से अगर कोई एक ही सेलेक्ट करना है सर तो कौन सा सेलेक्ट करें? तो गाइस देखो, ADO में नंबर ऑफ वैकेंसीज ज़्यादा है, डब्ल्यू में वैकेंसीज बहुत कम है। डब्ल्यू आपका एक परमानेंट जॉब है, ADO आपका टारगेट बेस्ड जॉब है, एक स्पेसिफिक टाइप के लोगों के लिए वो जॉब बेस्ट है, है ना। तो वो सोच समझ के भरिएगा, वो उन्हीं लोगों के लिए सजेशन है जो उस टाइप के जॉब के लिए फिट है। अगर आप उस तरह का लाइफस्टाइल, उस तरह का जॉब प्रोफाइल नहीं चाहते हो ना, तो वो फॉर्म भरने का आपके कोई बहुत ज़्यादा फायदा नहीं है, है ना। और डब्ल्यू के लिए भी मैं, जो बच्चे फाइनेंशियली थोड़े ज़्यादा वीक है, जो हर फॉर्म के पैसे नहीं जुटा पाते, जिनको संघर्ष रहता है कि यार सर फॉर्म के पैसे भरने में भी, फॉर्म के पैसे भरने में भी बहुत मेहनत मशक्क़त लगती है जब जाके एक बढ़ता है, तो उनको भी मैं कहूँगा डब्ल्यू का मत भरिएगा, बहुत कम वैकेंसीज है यार। अब नहीं है कोई इशू कि सर नहीं ऐसा कोई पैसे वैसे का इशू है नहीं, तो डब्ल्यू का फॉर्म तो ज़रूर भरना है। ADO का फॉर्म तभी भरिएगा जब आपके वो जो जॉब प्रोफाइल है वो सेट होती है। जॉब प्रोफाइल के रिगार्डिंग मैंने वीडियो पहले ही डाल दिया था, ठीक है, तो वो वीडियो देख लेना, उसके बाद भरना, क्योंकि ADO में बॉन्ड भी है साथ में, वो बॉन्ड आपको भरना पड़ेगा, वो बॉन्ड ऑन टर्मिनेशन आपको भरना पड़ेगा। तो इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा, ये बड़ा ज़रूरी है। तो सोच समझ के भरिएगा ADO का फॉर्म। डब्ल्यू का फॉर्म अगर फाइनेंशियल इशू नहीं है फॉर्म भरने में तो आप डब्ल्यू का फॉर्म ज़रूर भरिएगा, है तो आप स्किप कर सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है जी। बाकी डब्ल्यू भर रहे हैं, ADO भर रहे हैं या दोनों भर रहे हैं, तो उसके लिए MOCK का सजेशन मैं आपको दे रहा हूँ। ओलिवबोर्ड की तरफ से फ्री MOCK है, डब्ल्यू का भी ADO का भी, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, अभी जाके वो MOCK दो। जैसे कि मैंने कहा ओलिवबोर्ड का MOCK है तो अच्छे लेवल का MOCK होगा, आपको एक आइडिया लगेगा, एक बढ़िया एनालिसिस मिलेगी, आपको एक रास्ता मिलेगा कि भाई कहाँ कहाँ इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, फिर उस पर काम करना अपने स्टार्ट करें। तो वो दोनों MOCK आपको ज़रूर देने। इसके अलावा काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे सर LIC के स्पेसिफिक आपके प्री की तो यूट्यूब पे सीरीज चली रही है, मेंस के लिए कुछ बढ़िया आएगा कि नहीं आएगा, तो उसकी आप चिंता मत करिए। अभी जनवरी में मेरा S B I P O mains का प्रैक्टिस कोर्स खत्म होगा, LIC का मैं फरवरी में लॉन्च करूंगा। LIC का फरवरी में अपने LIC की एग्जैक्ट जो होती है ना एग्जाम लेवल, उस लेवल पे प्रैक्टिस कराऊंगा। और जिन बच्चों ने पिछले साल के मेंस के मेरे कोर्सेज खरीदे थे, क्योंकि मैं प्री थोड़ा ज़्यादा नहीं पढ़ाता, प्री थोड़ा कम ही पढ़ाता हूँ, मैं ज़्यादा मेंस ही पढ़ाता हूँ, मेरा फोकस मेन मेंस पे ही रहता है। तो मेंस के अगर आपने पुराने कोर्सेज खरीदे तो आपको पता है क्वालिटी दी है, एग्जैक्ट एग्जाम लेवल चीज़ें दी है, और ऐसी चीज़ें दी हैं जो आपके काम आई है एग्जाम में जाके, आप परफॉर्म कर पाए हो, जिन बच्चों का सिलेक्शन भी नहीं हुआ, ज़्यादातर स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने रीजनिंग में ज़रूर अच्छा किया और जो नहीं कर पाए, जुड़े रहो। ये मेरा प्रॉमिस है कि आप लोगों की रीजनिंग एकदम शानदार कर दूंगा मेंस वाली, ठीक है। तो LIC का भी मेंस का कोर्स फरवरी में आएगा, अभी नहीं है, ठीक है जी। और अभी के लिए फ्री MOCK का सजेशन है प्री के लिए फॉर W and ADO Oliveboard की तरफ से, वो जाके आप जरूर दे सकते हैं। और जैसे कि मैंने कहा, पूरा वीडियो अच्छे से सुनिएगा। ADO का अगर भरना चाहते हो तो जॉब प्रोफाइल वाला वीडियो एक बार देख लीजिएगा, उससे आपको पर्सपेक्टिव मिल जाएगा। और बॉन्ड का है, बॉन्ड का जो प्रोविजन है वो इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, तो फालतू में अपने को फंसना नहीं है, सोच समझ के फैसला लेना है, ठीक है जी। चलो टेक केयर।